दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि आपके घर में जो डेली यूज की मशीन्स हैं वो कैसे काम करती हैं? तो आगे देखते रहिए इस वीडियो को। आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आपके घर में जो फ्रिज है वो कैसे काम करता है और आपके चीज़ों को कैसे ठंडा कर देता है। Hello friends, welcome to root two, a channel where you will get everything. तो आइए देखते हैं। तो fridge kaise kaam karta hai इसको समझने के लिए आपको एक टर्म समझना होगा, joule thomson effect. बेसिकली इसमें क्या होता है कि फ्लूइड का टेम्परेचर चेंज हो जाएगा अगर वो हाई प्रेशर वाले जगह से लो प्रेशर वाले जगह में जाएगा, except hydrogen, helium and neon, क्योंकि ये तीनों रूम टेम्परेचर पर अपना टेम्परेचर चेंज नहीं करते हैं। इनका टेम्परेचर चेंज करने के लिए बहुत लो टेम्परेचर चाहिए। बाकी फ्लूइड को अगर रूम टेम्परेचर पर हाई प्रेशर वाले जगह से एक एक्सपेंशन वाल्व के थ्रू लो प्रेशर वाले जगह में भेजा जाए तो उस फ्लूइड का टेम्परेचर बहुत कम हो जाएगा।
तो अब हम बात करते हैं कि आपका fridge kaise kaam karta hai और उसमें रखा फूड ख़राब क्यों नहीं होता है। तो खाना ख़राब होने का कारण होता है उसमें मौजूद बैक्टीरिया। तो फ्रिज आपके खाने को ठंडा कर देता है, जिससे उसमें मौजूद बैक्टीरिया का रिप्रोडक्शन रेट कम हो जाता है और आपका खाना लंबे समय तक बचा रहता है।
अब चीज़ों को ठंडा करने का मतलब होता है कि आप उसमें से उसकी गर्मी को निकाल लेते हैं और एग्जैक्टली फ्रिज में भी यही काम होता है। दरअसल फ्रिज के अंदर एक ठंडा लिक्विड मूव करते रहता है जो कि उसमें रखे सामान के गर्मी को अपने साथ ले जाता है। ये प्रोसेस लगातार चलता रहता है जिससे कि सामान की गर्मी कम होते होते एकदम ठंडा हो जाता है। अब फ्रिज के अंदर जो इतने पार्ट्स होते हैं वो उसी लिक्विड को ठंडा करने के लिए लगे होते हैं और उस लिक्विड को रेफ्रिजरेंट कहा जाता है। ये पूरा प्रोसेस शुरू होता है फ्रिज के पीछे लगे compressor से, जहां पर रेफ्रिजरेंट गैस के फॉर्म में पहुंचता है। अब compressor उस गैस को कंप्रेस करके उसका प्रेशर बढ़ा देता है, जिससे कि उस गैस का टेम्परेचर भी बढ़ जाता है। उसके बाद वो गैस फ्रिज के पीछे लगे condensor में जाता है, जहां पर वो रूम टेम्परेचर तक ठंडा हो जाता है या फिर रूम टेम्परेचर से थोड़ा सा गर्म रहता है और इसी कारण वो रेफ्रिजरेंट गैस से लिक्विड में चेंज हो जाता है, पर अभी भी वो हाई प्रेशर में ही होता है। इसके बाद वो high pressure liquid refrigerant condensor से होते हुए capillary tube में जाता है, जहां पर उस लिक्विड का टेम्परेचर बहुत कम हो जाता है और इसका कारण है joule thomson effect, जो कि मैंने आपको इस video के शुरू में ही बताया है। और यहाँ पर वो लिक्विड थोड़ा-थोड़ा वेपर या गैस में भी चेंज हो जाता है।
इसके बाद वो रेफ्रिजरेंट जो कि लिक्विड और थोड़ा-थोड़ा वेपर के फॉर्म में था, वो फ्रिज के अंदर लगे evaporator में जाता है। और सिर्फ evaporator ही फ्रिज का ऐसा पार्ट होता है जिसे आप बिना फ्रिज को पूरी तरीके से खोले हुए नहीं देख सकते हैं। तो जब रेफ्रिजरेंट evaporator में जाता है तो वो फ्रिज के अंदर रखे सामान के गर्मी को अपने अंदर खींच लेता है, जिससे कि वो पूरी तरह से वेपर या गैस में चेंज हो जाता है और फिर वो compressor में चला जाता है, जहाँ पर उसे कंप्रेस किया जाता है और आगे condensor में भेज दिया जाता है और फिर से पूरा साइकिल रिपीट होता है। और ये साइकिल लगातार चलते रहता है जब तक कि आप फ्रिज का स्विच ऑफ ना कर दें। अब ये तो हो गई एकदम बेसिक प्रोसेस फ्रिज के काम करने का, पर इनके साथ ही और भी कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे कि फ़िल्टर ड्रायर, जो कि रेफ्रिजरेंट को क्लीन करने का काम करता है। रेफ्रिजरेंट के अंदर वाटर वेपर और डस्ट पार्टिकल्स चले जाते हैं। हो सकता है ये रेफ्रिजरेंट फिल करने के टाइम ही चले गए हो, जिससे पूरे ट्यूब में जंग लग सकता है। तो रेफ्रिजरेंट हमेशा फिल्टर ड्रायर से होकर फ्लो करता है, जिससे वो पूरी तरह से क्लीन हो जाता है। इसके बाद फ्रिज में एक और कंपोनेंट होता है जिसे thermostat कहा जाता है, जो कि आपके फ्रिज के अंदर एक सर्टेन टेम्परेचर मेंटेन करने में हेल्प करता है। आप जब भी फ्रिज का टेम्परेचर सेट कर देते हैं तो thermostat फ्रिज के अंदर टेम्परेचर को सेंस करता है और अगर अंदर का टेम्परेचर सेट टेम्परेचर से लो है तो thermostat compressor को बंद कर देता है और फिर टेम्परेचर ज़्यादा होने पर compressor को चालू कर देता है, जिससे कि फ्रिज के अंदर का टेम्परेचर मेंटेन रहता है।
पर इसका एक अल्टरनेटिव भी अवेलेबल है। कुछ फ्रिजेज में इन्वर्टर compressor लगा होता है, जो कि ऑन ऑफ होने की जगह अपना स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं, यानी कि वो ऑन ऑफ ना होकर ज़रूरत के हिसाब से अपना स्पीड कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जिससे कि फ्रिज का टेम्परेचर मेंटेन रहता है और पावर की भी सेविंग होती है।
इसके साथ ही किसी किसी फ्रिज के अंदर फ़ैन लगा होता है, जो कि कोल्ड एयर के सर्कुलेशन में हेल्प करता है, और किसी किसी फ्रिज में बाहर भी फ़ैन लगा होता है। तो इसमें क्या होता है कि पुराने मॉडल्स के फ्रिज में पूरे फ्रिज के पीछे condensor लगा होता है और वो रूम टेम्परेचर के कारण रेफ्रिजरेंट को ठंडा करता है। पर नए मॉडल्स के फ्रिज में condensor को समेट कर छोटे से जगह में फ्रिज के नीचे फिट कर दिया जाता है और उसके पास ही एक फ़ैन लगा दिया जाता है, जिससे कि फ्रिज के पीछे देखने में एकदम क्लीन लगता है। अब एक सवाल आता है कि फ्रीज़र में बर्फ़ जमता है पर फ्रिज में क्यों नहीं जमता है? तो सबसे पहले आपको ये जान लेना चाहिए कि जो आप बर्फ़ देखते हैं फ्रीज़र के अंदर, वो वाटर वेपर से बनता है। जब भी आप फ्रिज का गेट खोलते हैं तो हवा फ्रिज के अंदर जाता है और उसी हवा में वाटर वेपर होता है, जो कि फ्रीज़र के पास जाके चिपक जाता है और बर्फ़ बन जाता है। तो फ्रीज़र में फ्रिज के कंपैरिजन में ज़्यादा evaporator कॉइल्स होते हैं, जिससे कि वो ज़्यादा जल्दी ठंडा होता है।
अगर आप फ्रीजर बॉक्स को ध्यान से देखेंगे तो उसमें चारों तरफ खांच बने होते हैं, वो सभी evaporator कॉइल ही होते हैं।
अब evaporator कॉइल जो होता है वो फ्रिज के अंदर वाले हिस्से में लगा होता है, जहाँ से कि वो सामान को अच्छे तरीके से ठंडा कर सके। पर ज़रूरी नहीं है कि वो हर फ्रिज में ऊपर से लेके नीचे तक पूरे बॉडी में लगा हो। किसी किसी फ्रिज में evaporator कॉइल ऊपर से नीचे तक लगा होता है, पर किसी किसी में सिर्फ फ्रीजर बॉक्स में ही लगा होता है, जो कि ज़्यादातर कम कैपेसिटी वाले फ्रिजेज में देखा जा सकता है। और किसी किसी फ्रिज में सामान रखने वाला जो ट्रे होता है उसमें भी evaporator कॉइल लगा होता है। तो अब एक सवाल आता है कि जिस फ्रिज में सिर्फ फ्रीजर बॉक्स में ही evaporator कॉइल होता है उसमें रखा पूरा सामान यानी कि वो फ्रिज ऊपर से लेके नीचे तक ठंडा कैसे हो जाता है? तो इसका सिंपल सा आंसर है कि ठंडा हवा भारी होता है और गर्म हवा हल्का होता है। तो जब फ्रीजर बॉक्स में लगा evaporator कॉइल वहाँ के हवा को ठंडा कर देता है तो वो हवा नीचे आ जाता है
और नीचे वाला गर्म हवा ऊपर जाता है और ठंडा हो जाता है।
तो इस तरह से पूरा फ्रिज अंदर से ठंडा हो जाता है। और इसी प्रोसेस को तेज़ करने के लिए किसी किसी फ्रिज में अंदर में फ़ैन भी लगा होता है। अब एक लास्ट क्वेश्चन आता है कि जब फ्रिज अंदर से ठंडा हो जाता है तो वो बाहर से भी ठंडा क्यों नहीं होता है? तो इसके लिए फ्रिज को चारों तरफ से इंसुलेट किया जाता है। आप जो बाहर का कवरिंग देखते हैं और जो अंदर का कवरिंग होता है एकदम वाइट कलर का, उस दोनों के बीच एक इंसुलेटेड लेयर होता है जो कि बाहर के गर्मी को बाहर और अंदर के ठंडक को अंदर ही रखता है।
अब फ्रीजर से ही रिलेटेड एक और टर्म निकल के आता है, डिफ्रॉस्ट। तो किसी किसी फ्रिज में ऑटोमेटिक डिफ्रॉस्ट होता है और किसी किसी फ्रिज में आपको करना पड़ता है। दोनों ही केस में फ्रीजर के अंदर एक हीटिंग एलिमेंट होता है जो कि बर्फ़ को पिघला देता है और वो पानी फ्रिज के अंदर लगे पाइप के सहारे compressor के ऊपर लगे ट्रे में चला जाता है, जहां से वो compressor के हीट के कारण इवेपोरेट हो जाता है। और जो ऑटो डिफ्रॉस्ट वाला फ्रिज होता है उसमें यही काम अपने आप एक फिक्स्ड टाइम इंटरवल पर होते रहता है। अब फ्रिज के जो मेन कंपोनेंट्स हैं उनके नाम उनके काम के आधार पर ही रखे गए हैं, जैसे compressor जो कि रेफ्रिजरेंट को कंप्रेस करने का काम करता है, condensor जो कि गैस रेफ्रिजरेंट को कंडेंस करके लिक्विड में बदल देता है, और evaporator जो लिक्विड रेफ्रिजरेंट को इवेपोरेट करके गैस में चेंज कर देता है। अब यहाँ पर रेफ्रिजरेंट लिक्विड और गैस में इसीलिए चेंज होता है कि जब भी गैस अपना हीट आसपास के इन्वायरमेंट में रिलीज़ करेगा तो वो लिक्विड में चेंज हो जाएगा, जैसा कि condensor के साथ होता है। और जब भी लिक्विड हीट एब्जॉर्ब करेगा तो वो गैस में चेंज हो जाएगा, जैसा कि evaporator के साथ होता है।
आपने देखा होगा कि जब भी आपको पसीना आता है तो आपको ठंडा फील होने लगता है। ऐसा इसलिए होता है कि पसीना आपके बॉडी के हीट को एब्जॉर्ब करके इवोपरेट होने लगता है। और यही सेम कारण है कि मिट्टी के घड़ा में पानी ठंडा रहता है और जब भी आप बॉडी परफ्यूम लगाते हैं तो आपको ठंडा ठंडा फील होता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप जान गए होंगे कि आपका fridge kaise kaam karta hai. तो बस आज का ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियोज़ hindi में देखने के लिए। और साथ ही नीचे कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।